सबसे पहले नमस्ते आप लोगों को, this is Vikram Kumar, your English trainer. तो जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा किस तरह से आप घूमते फिरते पैसे कमा सकते हो। घूमते फिरते यानी ये नहीं कह रहा हूँ मैं कि आप घर में बैठकर घूम रहे हो गोल गोल और घूमकर शक्तिमान बन रहे हो और पूछ रहे हो लोगों से कि हम शक्तिमान बन के घूम रहे हैं लेकिन फिर भी हमारे पास पैसे क्यों नहीं आ रहे। तो वैसे वाला वैसे वाला घूमने की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। घूमना मीन्स ट्रैवलिंग करते हुए आप पैसा कैसे कमा सकते हो। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं और काफ़ी सारे लोग हैं, आप लोग देख सकते हो हर घर को क्रॉस करने के एक दो घर के बाद एक ना एक ब्लॉगर मिल ही जाता है। तो वो ब्लॉगर जो होता है बहुत ही बचकाने तरीके से, जैसे कि एक दूसरे को सभी भेड़ चाल की तरह फॉलो कर रहा है कि हेलो गाइस मैं आज आया हूँ यहाँ पर ये खाने के लिए, हेलो गाइस मैं आया हूँ आज ये पीने के लिए। अरे तो भाई ये खाने पीने की चीज़ें क्यों दिखाते रहते हो? उसके अलावा मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ कि ये चीज़ें नहीं करिए, ये बहुत ही बचकानी सी हरकत लगती है, बहुत ही अजीब लगता है। क्या आपने कभी मुझे ये सब करते हुए देखे हो? मैं ऐसा नहीं करता हूँ, मैं सीधा नमस्ते आप लोगों को बोलता हूँ। लेकिन खैर आते हैं अब अर्निंग मेथड पे। देखिए आप जैसे ही आप किसी प्लेस में जा रहे हो, कोई अच्छे प्लेस में, किसी अच्छी जगह पे, तो आप उस अच्छी जगह के बारे में जानकारी निकालिए, उस जगह का इतिहास पहले निकालिए, खोजबीन कर उसके बारे में पढ़िए। हमारे एरिया की या किसी भी जगह के हर जगह पर एक ब्लॉग होता है, एक ना एक न्यूज़ का ब्लॉग होता है। ब्लॉग और व्लॉग अलग चीज़ होती है। वी वी फॉर व्लॉग जो होता है वो आप कैमरे से रिकॉर्ड करते हो, किसी जगह के बारे में बताते हो। और B for blog, B for bat वाला, तो उस ब्लॉग में जो जो वेबसाइट्स होती हैं ना, मतलब जो ब्लॉग होते हैं उसे गूगल में लिखा जाता है, ब्लॉगर डॉट कॉम। तो आप क्या कीजिए कि उस जगह के बारे में ब्लॉग्स लिखिए, उस जगह के बारे में ब्लॉग्स पढ़िए, तो और जो इतिहास आपने पढ़ा है उसे आप अपनी भाषा में लोगों को लिखकर बताइए। ये हो गया आपका पहला तरीका। दूसरा तरीका, आप व्लॉगिंग कर सकते हो। व्लॉगिंग मीन्स इस तरह से नहीं है जैसा कि मैं बता रहा हूँ फालतू के तरीके से कि हेलो गाइस मैं यहाँ पर हूँ ऐसा वगैरह वगैरह, वैसे नहीं। आप जैसे कि मोहित भाई Chhindwara के लोकल में बहुत अच्छे जो व्लॉगिंग के वीडियोस बनाते हैं, मोहित साइकिलिस्ट, आप देखना इनका वीडियो, तो वो उस जगह के बारे में प्रॉपरली जानकारी निकालते हैं एक एक कि यार ये किस कितने किलोमीटर की दूरी पर है ये जगह, यहाँ पर ये चीज़ें दर्शन करने लायक है, यहाँ पर इतने लोग आते हैं। इस तरह से आप इन्फॉर्मेशन निकालिए और उसको इन्फॉर्मेशन को अच्छे तरह से एडिट करके म्यूज़िक वगैरह के साथ आप यूट्यूब पे अपलोड करिए। इस तरह से भी आप पैसे कमा सकते हो। उसे इंस्टाग्राम में रील्स बनाकर भी आप लोगों को जानकारी दे सकते हो। और उसके अलावा आप बता सकते हो वहाँ की चीज़ों को प्रमोट करके लोगों को कि भाई यहाँ पर ये चीज़ें हैं, मैं यहाँ इस इन चीज़ों को प्रमोट करके इतने इतने चार्जेस ले सकता हूँ। तो इस तरह से आप घूमते फिरते पैसे कमा सकते हो। उसके अलावा उस जगह पे आप देख सकते हो कि कौन सी पर्टिकुलर चीज़ ज़्यादा महंगे रेट्स में बिकती हैं। ध्यान से सुनिए इस चीज़ को। जैसे कई लोगों को बिज़नेस करने का बहुत शौक़ रहता है, लेकिन उनको समझ में नहीं आता कि किस तरह का बिज़नेस उन्हें करना चाहिए। तो उन वहाँ पर देखिए कौन सी चीज़ें महंगे रेट में बिक रही हैं, तो उस चीज़ के बारे में आप जानकारी निकालिए। आपके थोक लोकल जो मार्केट में होते हैं लोग जो बेचने वाले, उनसे पूछिए कि भाई ये चीज़ है फ़लानी ढिकानी, कितने रुपए में यहाँ पर मिलेगी। तो वो चीज़ को आप उठाइए, मतलब ख़रीदिए। ऐसा नहीं कि बिना पैसे के उठा रहे हो, सर आपने तो बोले थे उठा कर ले जाना, वैसा नहीं है भाई, आप पैसे देकर उठा कर लेकर जाना। तो आप पैसे दीजिए, ठीक है, उस चीज़ को सस्ते में ख़रीदिए और ले जाकर उस जगह में बेच दीजिए। That will be good for you and for your shop also. तो इस तरह से आप दो तीन तरीके होते हैं। आप एक तो ब्लॉग का बताया मैंने, बी फॉर बैट वाला ब्लॉग, एक we for van वाला ब्लॉग जो है अलग होता है, दोनों आप बना सकते हो अच्छे तरीके से। उसके बाद आप सस्ती चीज़ों को ले जाकर उस महंगी जगह पर ले जाकर बेच सकते हो। फिर चौथी चीज़ मैंने बताया, उस जगह को प्रमोट कर सकते हो। और भी बहुत सारे तरीके होते हैं, और भी आप क्रिएटिव तरीके से आप कमा सकते हो। यदि आपको समझ में आ रहा है वैसा कोई तरीका तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। इसके अलावा हमारे काफ़ी सारे नए कोर्सेज़ हैं D C A, P G D C A से रिलेटेड, आप चाहो तो उन्हें ज्वाइन कर सकते हो।